अस्सलाम वालेकुम welcome back to our day eight with me और सुबह का आगाज़ गरम गरम पानी और दालचीनी के चंद टुकड़े विद एप्पल साइडर विनेगर एक चम्मच। तो आप लोग मुझे बताएं, आप लोग को मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं? क्या आप लोगों को motivation मिल रही है? क्या आप लोगों ने मेरी वीडियोस देख के कुछ सीखा? क्या अब तक किसी ने अपने लिए कोई कदम उठाया? नहीं तो फिर क्या सोच रहे हो? किस बात का इंतज़ार है? किस दिन का इंतज़ार है? और अगर अभी भी आज भी किसी दिन का आपको इंतज़ार है तो एक बार ख़ुद को शीशे में देख लेना और दिल से ख़ुद ब खुद आपको ना एक आवाज़ आएगी, क्या तुम ऐसी थी? क्या तुम ऐसी हो? क्या तुम ऐसी ही रहना चाहती हो हमेशा? नहीं, दिल से आवाज़ आएगी नहीं। भले हमें कोई कुछ ना बोलता हो, भले जो हमारे साथ हैं वो हमसे प्यार बहुत करते हैं और हमें प्यार खाने से है। मुझे ऐसा लगता था कि आज से कुछ अरसा पहले आ, मैं खाने के लिए जीती थी, आ, अब मैं जीती हूँ अपने लिए। क्योंकि जब आ, बच्चे छोटे हो ना तो फिर बस इंसान बच्चों में गुम रहता है और साथ साथ बेबीज़ होते हैं तो फिर आ, उनकी ज़्यादा परवाह होती है, ख़ुद को बंदा एकदम साइड पे रख के भूल जाता है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, एलोवेरा मैं दिखा रही हूँ, ये मेरी हेयर केयर के लिए, ठीक है। मैंने हेयर्स पे लगाया था क्योंकि हमें weight loss के साथ साथ अपने हेयर्स का भी ध्यान रखना है, ओके। तो खैर हम बात कर रहे थे अपनी तवज्जो की। तो देखें, ख़ुद पे अगर हम आज तवज्जो नहीं देंगे तो आज से चंद सालों बाद भी हम फिर इसी गिल्ट में होंगे। अगर ये टाइम 2024 हमारे लिए आया है नया साल, तो हमें चाहिए हम इस साल अपने लिए इस गिल्ट को ना अपने अंदर से निकाल के बाहर फेंक दें इतनी दूर कि ये वापस हमारे पास आने की हिम्मत भी ना करें। आपको पता है मैं इतनी वीडियोस देखती हूँ, इतनी वीडियोस देख के इतना इंस्पायर होती हूँ और फिर अगले ही दिन ना, या बल्कि उसी टाइम में बैठ के कुछ जंक खा रही होती थी और फिर मुझे कोई किसी भी बात पर गुस्सा आता था या कुछ भी मैं सैड होती थी तो मैं एक चिप्स का पैकेट लेके ना मैं वो खाने लग जाती थी कि मुझे यार इससे सुकून मिल रहा है दिन में। <laughs> अल्लाह माफ़ करे, बोलना नहीं चाहिए, बट हम आजकल खाने अपना डिप्रेशन खाने से हटाते हैं, तभी आजकल जो है ना वो आ, दुनिया में इतना मोटापा है। तो हमें अपने साथ साथ नमाज का भी ख्याल रखना है, नमाज भी टाइम पे पढ़नी है, ठीक है। तो बात दरअसल ये है कि अपने लिए टाइम निकालो और आज ही का दिन है, आज ही का टाइम है और अभी इसी वक्त ही टाइम है। सिर्फ चंद टिप्स हैं जो मैंने फॉलो किए हैं, वो मैं आपको शेयर करती हूँ। मैंने क्या फॉलो किया है, मैंने आ, पानी की बोतल रात में भर देनी है रख के तीन लीटर अपने सामने। सुबह उठते ही मैंने तीन से चार गिलास पी लेने हैं। जब मैं पी लेती हूँ तो मेरा पेट फुल हो जाता है, तो मुझे भूख लगती ही नहीं है। उसके बाद मैंने मॉर्निंग ड्रिंक की आदत बनाई हुई है, जब मैं वो जिस दिन ना पीऊँ मेरा दिन अच्छा नहीं गुजरता।
तो वो मुझे खुद ब खुद आदत हो गई है, क्योंकि डे एट है और इससे पहले भी चंद माह मैं कर चुकी हूँ, वो मैं रुक जाती थी, फिर मैं करती थी, फिर मैं स्टॉप हो जाती थी, बट अब मुझे आदत हो गई है। सात बजे के बाद, साढ़े छः के बाद कोशिश होती है मैं कुछ भी ना खाऊं। उसके बाद नेक्स्ट डे मैं डेढ़ या दो बजे <clears throat> जाके कुछ खाती हूँ। उसके अलावा मैं ब्लैक कॉफ़ी, गर्म पानी, <clears throat> मॉर्निंग ड्रिंक, कहवा ये सब ले रही हूँ और बहुत कम कैलोरीज में खाना खा रही हूँ। आज भी मैंने ये बग़ैर ऑयल के चिकन बनाया है, इतना यमी बना है, इतना यमी कि मैं आपको क्या बताऊँ। आप लोग एक बार ट्राई करना, सारे मसाले ऐड कर देना, एक टमाटर ऐड करना बस, और इसको ढक देना, ये पक जाएगा। इसके अंदर गोभी, प्याज, शिमला जो भी डाल के खा लो, ये यमी सा सूप भी बन जाएगा। बट मुझे थोड़ी क्रेविंग थी रोटी की, क्योंकि सुबह भी नहीं ली थी, तो मैंने एक चीला ले लिया, ठीक है। ये थोड़ा थोड़ा करके खाते खाते ना हमारा पेट इसी में भर जाता है। अभी भी मुझे भूख नहीं थी, लेकिन अपनी भूख बाद में ना बढ़ जाए मेरी, तो मैंने खाना है और हमें खाकर ही वेट लूज़ करना है। बग़ैर खाए हम हैवी वेट वाले नहीं कम हो सकते। तो आप लोग भी अभी स्टार्ट करें, अपने लिए टाइम निकालें, खाने के बाद वॉक लाजमी करें। और कुछ टिप्स होती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो अपनी लाइफ में हमें ऐड करनी होती हैं। पानी ऐड करनी होती है, पानी ऐड करना होता है, सॉरी, पानी पियो, खुद ब खुद आपकी भूख मिटती जाएगी, मिटती जाएगी। इसके अलावा मुझे मुंह चबाने की बहुत आदत है, तो मैंने एक अपने अंदर ये चीज़ ऐड की है कि मैं बबल रखती हूँ अपने साथ और मैं बबल खाती रहती हूँ। जैसे ही मेरा खाना पीना ख़त्म हो जाता है, मैं उसके कुछ देर बाद बबल ले लेती हूँ ताकि मुझे लगे मेरे मुंह में कुछ है, ठीक है। तो मिलते हैं डे नाइन में। अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ख्याल रखना और मुझे बताना मेरी टिप्स कैसी लगी, बातें कैसी लगी, और फॉलो करना, और मिलते हैं।